हमारे ज़रा हटके न्यूज़ वीडियोज़ में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम सबके मन में कभी ना कभी तो iPhone use करने का ख्याल आया होगा, पर iPhone के इंतहाई ऊंचे दाम के कारण इस महंगे शौक को कम ही लोग पूरा कर पाते हैं। और हमारी तरह एक मध्यम वर्ग के लोगों के लिए iPhone use करना तो बस एक ख्वाब बनकर ही रह जाता है। पर क्या आप जानते हैं iPhone की दीवानगी सिर्फ हमारे भारत के मध्यम वर्ग के लोगों में ही नहीं बल्कि दुनिया के दूसरे देशों के लोगों का भी यही हाल है। लोग iPhone के लिए अपनी किडनी तक बेच देते हैं। हम इस वीडियो में एक ऐसी ही लड़की की खबर आपके लिए लाए हैं, चलिए देखते हैं।
आज हम आपको एक ऐसे मामले के बारे में बताएंगे जिसे जानकर आप चौंक जाएंगे। दरअसल ये मामला रूस से आया है, जहां एक सोनिया नाम की लड़की ने मुफ्त में iPhone पाने के लिए कैमरे के सामने ही अपने कपड़े उतार दिए। बता दें कि बीते कुछ दिनों से ब्लॉगर दिमित्री शेलोव और उसके दो दोस्तों ने अनेक लड़कियों को iPhone के बदले अपने कपड़े उतारने का task दिया, पर अभी तक कोई भी लड़की अपने कपड़े उतारने के लिए तैयार नहीं हुई थी। पर रूस की इस लड़की ने iPhone की लालच में न सिर्फ ब्लॉगर की दी हुई task को एक्सेप्ट किया, बल्कि उस task के दोनों शर्त पूरी की। पहली शर्त तो कैमरे के सामने अपने सारे कपड़े उतारे, साथ ही अपने नंगे बदन पर कार के इंजन में डाला जाने वाला इंजन ऑयल भी अपने बदन पर लगाया। रूस की ये लड़की सोनिया ने task को पूरा किया और iPhone जीत लिया।
Thanks for watching. Please like and share the video.